नमस्कार दोस्तों, बाल विकास के महत्वपूर्ण प्रश्न व्याख्या सहित के पांचवें भाग में आपका स्वागत है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 49 आप अपनी स्क्रीन पर देखिएगा। प्रश्न है कि बच्चे दुनिया के बारे में अपनी समझ का सृजन करते हैं, इसका श्रेय किसे दिया जाता है? पहला ऑप्शन है कोहलबर्ग, दूसरा ऑप्शन है पावलोव, तीसरा ऑप्शन है जीन पियाजे और चौथा ऑप्शन है स्किनर। तो आप इसका उत्तर सोचिएगा। ज्ञान का सृजन यानी बच्चे किस प्रकार सीखते हैं, कैसे सीखते हैं। देखिएगा दोस्तों, इस पर हमारे संज्ञानवादियों ने काम किया, जिसमें नाम आता है जीन पियाजे का, जिसमें नाम आता है वाइगोट्स्की का, जिन्होंने हमें यह बताया भी बच्चा किसी घटना को देखता है, अवलोकित करता है, तो उस घटना को, उस समस्या को देखकर फिर उसकी हाइपोथेसिस बनाता है, एक विचार बनाता है, फिर उसका वो परीक्षण करता है और किसी रिजल्ट पर पहुंचता है, फिर सामान्यीकरण जनरलाइजेशन करता है और एक सिद्धांत बनाता है। तो यानी ये जो बातें हैं ज्ञान के सृजन की दोस्तों, ये हमारा रचनावादी शिक्षण है। रचनावादी शिक्षण यानी कंस्ट्रक्टिविस्ट टीचिंग, जिसमें ज्ञान के सृजन पर जोर दिया जाता है। हमारा पुराना सिस्टम क्या रहा है? पुराने सिस्टम में हम सिर्फ ज्ञान का ट्रांसफर करते रहे हैं, जबकि कंस्ट्रक्टिविस्ट लर्निंग में ज्ञान का सृजन होता है। तो यहां अब ऑप्शन के अकॉर्डिंग सही उत्तर है जीन पियाजे। आगे बढ़ते हैं, पचासवां प्रश्न देखिएगा आप अपनी स्क्रीन के ऊपर। पचासवां प्रश्न है, आउट ऑफ द बॉक्स चिंतन किससे संबंधित है? पहला ऑप्शन है अनुकूलन चिंतन, दूसरा है स्मृति आधारित चिंतन, तीसरा है अपसारी चिंतन और चौथा है अभिसारी चिंतन। तो आप भी थोड़ा चिंतन कीजिए, इसका उत्तर सही क्या हो सकता है? आउट ऑफ द बॉक्स, यह हमारा बॉक्स, इससे आउट आउट है कोई चीज, आउट ऑफ द बॉक्स, इसका मतलब है दोस्तों, तो इसका मतलब इसमें नहीं है, कुछ नया सोचना है, कुछ हटके सोचना है। तो यानी सीधी सी बात है, जो तथ्य इसके अंदर है उसके अंदर कुछ नई बात जोड़नी है, नई बात जोड़नी है। और नई बात जोड़ने की जो बात है वो किस में आती है दोस्तों, वो है अपसारी चिंतन।
जिसमें पुराने ज्ञान में हम कुछ नए तथ्य हैं वो जोड़ दिए जाते हैं। तो इसलिए आउट ऑफ द बॉक्स चिंतन किससे संबंधित हुआ? अपसारी चिंतन से संबंधित हुआ। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, इक्यावनवां प्रश्न देखिएगा आपकी स्क्रीन पर। प्रश्न है कि जब बच्चा फेल होता है तो इसका तात्पर्य है, इसका क्या मतलब है? पहला ऑप्शन है बच्चे ने उत्तरों को सही तरीके से याद नहीं किया, बच्चे को प्राइवेट ट्यूशन लेनी चाहिए थी, बच्चा पढ़ाई के लिए योग्य नहीं है, और चौथा ऑप्शन है शिक्षण व्यवस्था फेल हुई है। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, बहुत प्यारा प्रश्न है ये और अक्सर ये रिपीट भी होता रहता है प्रश्न। जब बच्चा फेल होता है तो उसमें उस बच्चे का दोष बिल्कुल नहीं है, क्योंकि साइकोलॉजी आज का आधुनिक सिस्टम ये कहता है, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क एनसीएफ 2005, एनसीएफ 2005 इस बात पर बहुत गहराई से दाब के साथ जोर दे रहा है, हर बच्चा सीख सकता है और हर शिक्षक सिखा सकता है। तो बच्चा फेल हुआ है तो इसका मतलब हमारा सिस्टम फेल हुआ है, उसमें बच्चे का दोष नहीं है। हमें इस बात को समझना है। तो सही उत्तर हुआ इक्यावनवें प्रश्न का, जो आपने सोच लिया होगा, चार नंबर ऑप्शन, यानी शिक्षण व्यवस्था फेल हुई है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बावनवां प्रश्न। बावनवां प्रश्न है कि चिंतन अनिवार्य रूप से है एक। ऑप्शन है संज्ञानात्मक गतिविधि, दूसरा मनोगतिक प्रक्रिया, तीसरा मनोवैज्ञानिक घटना और चौथा है भावात्मक व्यवहार। सोचिएगा भी चिंतन अनिवार्य रूप से क्या है। देखिएगा दोस्तों, हमने चिंतन पर बात कर चुके हैं पहले भी। चिंतन हमारे मेंटल लेवल पर होता है, जिसमें हमारे अनुभव यानी एक्सपीरियंस, हमारी कल्पनाएं और हमारी सूचनाएं, ये सारी इसके अंतर्गत मिक्स है और एक नया रूप ग्रहण कर लेती है। हमारे अनुभव और ये सारी चीजें मिलकर एक नया रूप ग्रहण कर लेती है और उसी को कहा जाता है दोस्तों नंबर एक ऑप्शन संज्ञानात्मक गतिविधि। संज्ञानात्मक गतिविधि। और जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत में उसने जोर देके इस बात को कहा है भी बालक स्वयं खुद ही अपने वातावरण की खोज करके अपनी संज्ञानात्मक शक्ति को डेवलप करता है, अर्थात अपने ज्ञान का सृजन वो खुद करता है। तो इसका सही आंसर हुआ ऑप्शन संख्या एक, संज्ञानात्मक गतिविधि। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन संख्या तिरपन। तिरपन नंबर प्रश्न है, किसने कहा है कि बच्चे संसार में लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस यानी एल ए डी के साथ जन्म लेते हैं? इस पर भी हमने बात की थी पहले। लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस, भाषा अर्जन यंत्र, ये बात बताने वाला एक भाषा मनोवैज्ञानिक नोम चोमस्की, नोम चोमस्की। तो इसको तो प्रश्न को शायद पूरा पढ़ने की जरूरत भी नहीं महसूस नहीं हो रही थी। जैसे नोम चोमस्की, वाइगोट्स्की, जीन पियाजे और ब्रूनर दे रखा है, तो एल ए डी का नाम आते ही आपके तुरंत दिमाग में आ जाना चाहिए नोम चोमस्की। तो इस प्रश्न का सही आंसर ऑप्शन संख्या एक। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, स्क्रीन पर देखिएगा आप चौपन, फिफ्टी फोर नंबर प्रश्न, चौपन नंबर प्रश्न। प्रश्न है कि बच्चे सक्रिय ज्ञान निर्माता तथा नन्हे वैज्ञानिक है जो संसार के बारे में अपने सिद्धांतों की रचना करते हैं, ये किसके विचार है? तो देखिएगा दोस्तों, आज हमने 48 नंबर पर, सॉरी 49 नंबर का जो प्रश्न किया, सेम वही बात भी बच्चे ज्ञान का सृजन करते हैं, जीन पियाजे का नाम आया और जीन पियाजे ने ही ये बातें बड़े अपनी थ्योरी में ये लिखी है भी बच्चे ज्ञान का सृजन करते हैं, वो एक सक्रिय ज्ञान निर्माता है और उसने बच्चों को एक छोटे साइंटिस्ट की संज्ञा दी है। तो इसलिए इसका सही आंसर 49 नंबर प्रश्न की तरह ही जीन पियाजे, न कि पावलोव स्किनर या युंग। तो फोर्टी, फिफ्टी फोर नंबर प्रश्न का सही आंसर जीन पियाजे होगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, स्क्रीन पर देखिएगा आप 55, पिचपन नंबर प्रश्न, पिचपन नंबर प्रश्न, प्रश्न पढ़िएगा, बड़ा सा प्रश्न है तो इसका मतलब उत्तर बहुत शानदार होगा। एक बच्ची को उसके पिता चहलकदमी करा रहे थे। बच्ची जानती थी कि चिड़िया जैसी चीजें होती है, परंतु उसने कभी पतंग को नहीं देखा था और पतंग को देखकर उसने कहा चिड़िया को तो देखो। पतंग को देखकर उसने ये कहा चिड़िया को तो देखो। उसके पिता ने कहा यह एक पतंग है। यह उदाहरण दिखाता है ऑप्शन नंबर एक सम्मिलन यानी एसिमिलेशन, दूसरा समायोजन यानी अकोमोडेशन, तीसरा संरक्षण यानी कंजर्वेशन और चौथा है वस्तु का प्रदर्शन यानी ऑब्जेक्ट परमानेंस। बहुत अच्छे से मैंने आपको मेरे पिछले वीडियोस में ये बात क्लियर करने की कोशिश की थी। ये अडेप्टेशन का प्रश्न है दोस्तों, अनुकूलन का प्रश्न है। आप सोचिएगा इसका आंसर क्या हो सकता है। एक बच्ची चिड़िया को जानती है, तो चिड़िया का स्कीमा उसके दिमाग में है, लेकिन वो पतंग को देखकर उस पतंग को चिड़िया कह रही है, अर्थात पूर्व ज्ञान का ही सहारा ले रही है। तो पूर्व ज्ञान का सहारा लेना दोस्तों क्या कहलाता है? एसिमिलेशन कहलाता है, एसिमिलेशन। तो यहां एसिमिलेशन है सम्मिलन, अर्थात पिचपन नंबर प्रश्न का उत्तर हुआ ऑप्शन नंबर एक। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, छप्पनवां प्रश्न 56 नंबर क्वेश्चन है वो आपकी स्क्रीन पर है। अब निम्नलिखित में सृजनशीलता का प्रमुख तत्व क्या नहीं है? ध्यान दीजिएगा, क्या नहीं है, नहीं पूछा है। पहला ऑप्शन मौलिकता, दूसरा अनुशासन, तीसरा धारा प्रवाहिता और चौथा है लचीलापन। तो यानी छप्पन नंबर प्रश्न दोस्तों जो है वो क्रिएटिविटी का प्रश्न है। भी क्रिएटिविटी में क्या चीज शामिल होती है? क्रिएटिव यानी सृजन, जिसका मतलब होता है उत्पत्ति करना, किसी चीज को बनाना, यानी वो चीज भले ही एक ही वस्तु का दोबारा से बना दिया गया हो, तो उसकी जो प्रमुख विशेषताएं हैं उसमें क्या होनी चाहिए दोस्तों? मौलिकता होनी चाहिए, ओरिजिनलिटी उसके अंतर्गत होनी चाहिए, यानी बिल्कुल नया काम होना चाहिए और वो संसार में आपसे पहले अब तक किसी ने नहीं किया, तो उस क्रिएटिव काम को हम कहेंगे मौलिक काम है, यानी ओरिजिनलिटी है, मौलिकता है। दूसरा धारा प्रवाहिता। धारा प्रवाहिता का मतलब होता है दोस्तों विचारों की खुली अभिव्यक्ति। जैसे क्लासरूम में बच्चा प्रश्न पूछता रहता है और पूछने भी देना चाहिए बच्चे को, टोकना नहीं चाहिए। और एक नाम है इसमें लचीलापन। लचीलेपन का मतलब होता है अलग-अलग तरीके से सोचना। तो दोस्तों मौलिकता, धारा प्रवाहिता, लचीलापन, किसी बात का विस्तारण करना, स्वतंत्रता, हास्य हाव भाव, ये सारे सृजनशीलता की क्वालिटी है। तो इसका मतलब इस ऑप्शन में, इस प्रश्न का जो दो नंबर ऑप्शन है डिसिप्लिन, इसका संबंध क्रिएटिविटी से नहीं है। वो क्रिएटिव चीज नहीं है, वो तो थोपी जाती है, चाहे वो बाहर से चाहे हम अपने अंदर से थोपे भी, हाँ ऐसा करना है। तो अनुशासन क्रिएटिविटी का प्रमुख तत्व नहीं है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर दो नंबर ऑप्शन होगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों और प्रश्न संख्या सत्तावन, क्या निम्न में से किसे संज्ञानात्मक प्रक्रिया में सम्मिलित नहीं किया जा सकता है? नहीं किया जा सकता है। ऑप्शन है चिंतन, दूसरा प्रत्यक्षण, तीसरा स्मृति और चौथा संधि स्थल सिनोप्सिस।
तो संज्ञानात्मक प्रक्रिया, देखिए दोस्तों, इस पर पूरा मेरा एक वीडियो बनाया हुआ है, क्योंकि बहुत प्यारा आ, मैंने एक एक चीज पर वीडियो बना रहा हूं, मैं आपको पढ़ा नहीं रहा, मैंने कहा मैं आपको सिखाने की कोशिश कर रहा हूं, प्रश्नों के माध्यम से भी सिखा रहा हूं और इन टॉपिकों को अलग अलग वीडियो के माध्यम से भी मैं आपको प्रोवाइड करवा रहा हूं, ताकि मेरे साथियों का, मेरे दोस्तों का जो कंसेप्ट है वो क्लियर हो सके, मेरा मेरे एक्सपीरियंस का आप भी लाभ उठा सकें। तो संज्ञानात्मक प्रक्रिया में क्या शामिल नहीं है? हमने कहा दोस्तों, संज्ञानात्मक प्रक्रिया में हमने पढ़ा था संवेदना, अवधान, प्रत्यक्षीकरण, अधिगम, स्मृति, चिंतन, समस्या समाधान, बुद्धि, तर्क, कंसेप्ट फॉर्मेशन, संप्रत्यय निर्माण, डिसीजन मेकिंग। ये जितनी भी बातें हमने की थी ये सारी संज्ञानात्मक प्रक्रियाएं हैं। अब इनमें से जो नहीं है वो छांटनी है। तो चिंतन इसमें शामिल है दोस्तों, प्रत्यक्षण परसेप्शन इसमें शामिल है, स्मृति इसमें शामिल है, संधि स्थल ये इसमें शामिल नहीं है। लेकिन मैं एक चीज जरूर चाहूंगा, आपको ये पता तो हो भी संधि स्थल या सिनोप्सिस है क्या। देखिएगा दोस्तों, हमारे अंदर एक तंत्रिकाओं का जाल है और सबसे छोटी कहते हैं ना तंत्रिका तंत्र की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई को हम कहते हैं न्यूरॉन। याद आ रहा होगा, मैं थोड़ा वो डायग्राम बना के आपको बताऊं जो छोटी क्लास में आपने पढ़ा। इस तरीके से आपने एक डायग्राम पढ़ा होगा, ये ऐसे मूंछें बनाई होगी कभी। ये एक सबसे छोटी न्यूरॉन है, तंत्रिका कोशिका है जिसको न्यूरॉन कहते हैं, और ऐसी ही न्यूरॉन इसके पास और होती है, सेम इसी तरीके से। ये दोनों आपस में जुड़ी हुई नहीं होती, यानी बिल्कुल इस तरीके से आपस में थोड़े से डिस्टेंस पर होती है, ठीक है। तो जब कोई संवेदना हमें जाती है तो वो संवेदना इन्हीं न्यूरॉन्स के माध्यम से आगे से आगे बढ़ती हुई हमारे मस्तिष्क तक पहुंचती है। तो दो न्यूरॉन्स के बीच ये जो जंक्शन है, इस जंक्शन को कहा जाता है दोस्तों, ये जो संधि स्थल है जो गुंथा हुआ नहीं होता, ये सारा केमिकल प्रोसेस होती है। यहां पर हार्मोन के माध्यम से ये न्यूरॉन्स की जो संवेदना है वो एक से दूसरे में जाती है और लास्ट में मस्तिष्क तक जाती है। तो दो दो न्यूरॉन्स का जो संधि स्थल, जो जंक्शन होता है दोस्तों, उसको कहा जाता है संधि स्थल और इंग्लिश में कहते हैं सिनेप्सिस।
सिनेप्सिस या सिनेप्स कहा जाता है। तो ये तो तंत्रिका तंत्र की बातें होगी, ये तो सूचना को पहुंचाने वाला माध्यम हो गया, ये संज्ञानात्मक प्रक्रिया प्रोसेसिंग नहीं है, प्रोसेसिंग यहां होती है, ठीक है। तो इसलिए इसका सही आंसर होगा चार नंबर ऑप्शन संधिस्थल सिनेप्स होगा, सिनेप्सिस होगा, जो संज्ञानात्मक प्रक्रिया के अंदर शामिल नहीं है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, और आप अपनी स्क्रीन पर देखिएगा अट्ठावनवां प्रश्न, बहुत अच्छा प्रश्न है और इसका भी हमने अलग से वीडियो, संज्ञानात्मक प्रक्रिया वाला जो वीडियो है उसके अंतर्गत ये बातें मैंने शामिल की हुई है। प्रश्न है कि संज्ञानात्मक प्रक्रिया की विशेषताओं में से किसे सम्मिलित नहीं किया जा सकता। बड़ा परीक्षा में रहता है सम्मिलित किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता। कई बच्चे वो हाँ या नहीं वाले में उलझ जाते हैं, तो नहीं को आप अच्छे से गोला लगा ले भी हाँ इसमें से गलत छांटना है, ठीक है। तो पहला है कि संज्ञानात्मक प्रक्रिया सक्रिय होती है, दूसरा है संज्ञानात्मक प्रक्रिया दक्ष एवं विशुद्ध होती है, तीसरा है संज्ञानात्मक प्रक्रिया प्रत्यक्ष रूप से प्रेक्षणीय होती है, और चौथा है संज्ञानात्मक प्रक्रियाएं सभी एक दूसरे से संबंधित होती है। तो कौन सी इसकी विशेषता नहीं है वो देखना है, विचार कीजिएगा आप। अब हम बात करते हैं, पहला ऑप्शन है कि संज्ञानात्मक प्रक्रियाएं सक्रिय होती है। बिल्कुल सक्रिय ही होती है, एक्टिव होती है। हमारे सामने कोई घटना होगी तब हमारा दिमाग चलेगा ऐसा नहीं है, ये चलता रहता है। तो संज्ञानवादी ऐसा नहीं सोचते, वो तो कहते हैं ये दिमाग, ये मशीन चलती रहती है। ये तो व्यवहारवादी कहते थे भी सामने जब कोई चीज आएगी तब हम उसके प्रति रिस्पॉन्स करते हैं, प्रतिक्रिया करते हैं। तो वो तो व्यवहारवादियों की सोच है, संज्ञानात्मक के अंतर्गत ऐसा नहीं है। तो ये तो इसकी विशेषता है। दूसरा है कि संज्ञानात्मक प्रक्रिया दक्ष और विशुद्ध होती है। बिल्कुल, जब क्योंकि हम यहां पर स्टोर करते हैं, स्टोर करते हैं स्मृति हमारा एक स्टोरेज है, वहां धारण करते हैं चीज को, जब हमें जरूरत होती है तो उसको रिकॉल करते हैं। तो कई बार क्या होता है, जैसे प्रश्न को देखकर हम गलत उत्तर लगा लेते हैं, तुरंत हमारे दिमाग में आता है भी यार नहीं, ये नहीं, इसका सही आंसर ये है। तो क्या हुआ, आपके पहले रिकॉल में गलती हुई, लेकिन दूसरे रिकॉल तुरंत ही आपने हुआ और उसमें संशोधन कर लिया। तो इसलिए कहा कि संज्ञानात्मक प्रक्रियाएं हैं वो प्योर होती है, उनमें त्रुटियों की संभावना नहीं होती, वो अपने आप में दक्ष और विशुद्ध होती है। तो ये संज्ञानात्मक प्रक्रिया की विशेषता है दोस्तों। तीसरा ऑप्शन है कि संज्ञानात्मक प्रक्रिया प्रत्यक्ष रूप से प्रेक्षणीय होती है। तो जो यहां अंदर हो रहा है वो दिखाई नहीं देता, वो अप्रकट होती है। तो इसलिए दोस्तों ये तीसरा ऑप्शन ही इस अट्ठावनवें का सही उत्तर हुआ, क्योंकि गलत छांटना था, ये गलत है। चौथा ऑप्शन कह रहा है संज्ञानात्मक सभी एक दूसरे से, बिल्कुल सभी संज्ञानात्मक प्रक्रियाएं आपस में जुड़कर, यानी इनमें इंटरेक्शन होता है और फिर एक साथ मिलकर ये काम करती है। तो अट्ठावनवें का सही उत्तर हुआ तीन नंबर ऑप्शन, जो कि संज्ञानात्मक प्रक्रिया की विशेषता नहीं है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों और स्क्रीन पर देखिएगा 59 नंबर प्रश्न। प्रश्न है कि संज्ञानात्मक प्रक्रियाएं कुछ ऐसे कूट संकेत यानी कोड्स उत्पन्न करते हैं जिसे लोगों द्वारा उपयोग किया जाता है। इस तरह के विचार पर सबसे अधिक बल किसने डाला है? पहला ऑप्शन है निसर, दूसरा है बेस्ट, तीसरा है टुलविंग और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इस 59 नंबर प्रश्न का सही आंसर है वो साइकोलॉजिस्ट है निसर। निसर, जिसने हमें बताया था कि संज्ञानात्मक प्रक्रिया कुछ कोड उत्पन्न करती है जिसका उपयोग हम आगे करते हैं। तो 59 नंबर का राइट आंसर ऑप्शन नंबर एक। और आज के पांचवें भाग का अंतिम प्रश्न दोस्तों आपकी स्क्रीन पर है, प्रश्न संख्या 60। मनोभौतिकी साइकोफिजिक्स से क्या तात्पर्य है? कई बार यह प्रश्न डायरेक्ट नहीं आकर ऑप्शन के रूप में आ जाता है कहीं, तो आपको ये पता तो हो भी ये है क्या, इसी उद्देश्य से मैंने इसको शामिल किया है। मनोभौतिकी से क्या तात्पर्य? पहला है ऐसा विज्ञान जिसमें सीखना तथा स्मृति का अध्ययन हो। दूसरा ऐसा विज्ञान जिसमें सभी तरह की मानसिक प्रक्रियाओं का वर्णन भौतिकी के अनुसार हो। तीसरा है ऐसा विज्ञान जिसमें सभी तरह की दैहिक प्रक्रियाओं के विश्लेषण पर बल दिया गया हो। और चौथा है ऐसा विज्ञान जिसमें उद्दीपन और उससे उत्पन्न संवेदन के संबंध का अध्ययन हो। तो सोचिएगा दोस्तों 60 नंबर प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा, जो हमें साइकोफिजिक्स के बारे में इसकी कुछ तथ्य भी मैं आपको बताना चाहूंगा। साइकोफिजिक्स ये कंसेप्ट आया कब और किसने दिया, तब हम इसके राइट आंसर पर भी पहुंचेंगे। दोस्तों साइकोफिजिक्स मनोभौतिकी शब्द आया 1860 के अंदर। अब हम ये याद करें 1860 के आसपास हम साइकोलॉजी को क्या कहते थे। पहले साइकोलॉजी आत्मा का विज्ञान, फिर मन का विज्ञान माना था, ठीक है, फिर, फिर तीसरे नंबर पे चेतना का, चेतना का भी मनोविज्ञान माना था। तो वो चेतना अर्थात चेतन की अनुभूति, ये दौर था जब हम साइकोलॉजी को चेतन की अनुभूति मानते थे। तो 1860 में साइकोफिजिक्स आई, देने वाला जर्मनी का जो फिजिक्स का बंदा था और नाम है उसका फेकनर। ये लेके आया इस कंसेप्ट को, फेकनर, जी टी फेकनर, 1860। तो इसने क्या कहा, इसने हमें कहा कि साइको, साइको का मतलब है कि अनुभूति, और फिजिक्स, फिजिक्स उसने इसके लिए शब्द यूज किया उद्दीपक, स्टिमुलस है, कोई चीज है आपके सामने। तो जब हमारे सामने कोई उद्दीपक आता है तो इस उद्दीपक का अनुभव हम किससे करते हैं दोस्तों? ज्ञानेंद्रियों से। ज्ञानेंद्रियों से उसका ज्ञान अर्थ ग्रहण करते हैं और उसी को हम क्या कहते हैं? संवेदना, सेंसेशन, सेंसेशन कहते हैं। और वही क्या है? वही तो अनुभूति है, वही तो अनुभूति है। तो इस, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ अभी साइकोफिजिक्स यानी मनोभौतिकी में उद्दीपक के जो सामने स्टिमुलस है उस उद्दीपक के गुणों और उससे उत्पन्न अनुभूतियों के संबंधों का अध्ययन होता है। उद्दीपक के गुण और उससे उत्पन्न अनुभूतियों का अध्ययन होता है। जैसे ये कहना चाहता है, जैसे एक बच्चे को हम कोई आवाज सुना रहे हैं, जैसे या हम खुद सुन रहे हैं, एक आवाज है 100 हर्ट्ज आवृत्ति की आवाज हम सुन रहे हैं, फिर 100 से अचानक जो आवाज को 200 हर्ट्ज कर दी गई, यानी 100 से 200 कर दी, तो हमने अब क्या फील किया, इस चीज का अध्ययन होता है इसके अंतर्गत। तो अब इस बात को हम ऑप्शन पर लागू करते हैं दोस्तों, तो आप देखेंगे भी 60 नंबर प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन संख्या 4, जिसमें कहा गया है कि मनोभौतिकी ऐसा विज्ञान है जिसमें उद्दीपक और उनसे उत्पन्न संवेदन, संवेदन मतलब अनुभूति, उस संवेदन के संबंधों का अध्ययन है। तो 60वें का सही उत्तर 4। तो दोस्तों ये था बाल विकास के महत्वपूर्ण प्रश्न व्याख्या सहित का पांचवां भाग। उम्मीद करता हूं आप इससे बहुत लाभान्वित हुए होंगे। आप मेरा हौसला बढ़ाते रहिएगा और मैं आपके लिए इसी तरीके से साइकोलॉजी यानी संपूर्ण साइकोलॉजी मैं आपके सामने प्रस्तुत करता रहूंगा। तो पढ़ते रहिएगा दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।